मैं हूँ भारती और आज के वीडियो में आप लोगों के साथ अपने प्लांट्स और जो पॉर्ट्स है वो शेयर करें जो मैंने शापिंग की थी दो दिन पहले तो कुछ की नाम मुझे पता चल गए है कुछ की नहीं पता है तो एक दो प्लांट को छोड़के सारी सकुलन्स ह और बहुत ही सुंदर है कुछ लेके मुझे लग रहा है कि नहीं लेने चाहिए थे लेकिन कुछ लेके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है तो चलिए एक एक करके मैं आप लोगों से शेयर करते हूं कि मैंने कौन-कौन से प्लांट्स लिये हैं और प्राइस भी चोटे-चोटे यह 20 का है और यह भी 20 का है लेकिन इस पर 24 तो फिर मैंने उनसे जो 20 का बोला तो उन्होंने दे दिया तो यहां पर दिखे और उपर से विर्थवाई जी काफी खुला है तो यह एक अच्छी डील लगी मुझे और काफी खुला है तो यह पांच पॉट लिय है तो उन्होंने 20 का दिया है अगर सिंगल पॉट लेते तो शायद नहीं मिलता तो यह पांच पॉट और यह कच्छी सिक्स्त वाला यह तो यह वाले पॉट्स मेरे लिए हैं तो चलिए भी बढ़ते हैं पॉधों की तरफ तो मैं आपको सारे पॉट्स दिखा देती हूं कि खूब कॉन कॉन से लिए हैं मैंने तो यह पर देखे सबसे पहले तो यह है यह सीडम की वराइटी है सीडम लिटल मीसी बूलते हैं अब मैंने सब के नाम सर्च किये थे लेकिन अब बूल गई हूँ तो बाद में मैं यहां पर टाइप कर दूँंगी तो यह बहुत ए खु डेमेज हो जाता है तो इसकी दर-दर कटिंग गिर गए थी तो मैंने दो कटिंग इसकी लगा दी है तो बाकी इसको मैंने इसी पॉर्ट में भी रखना है अच्छे से खिल जाए उसके बाद इसको बड़े पॉर्ट में शिफ्ट करेंगे तो बहुत ही खुबसूरत सा है ये इसकी चोटी-चोटी सी पतियां है चोटी-चोटी सी ब्रांचिस हैं तो ज्यादा बड़ी नहीं होंगी और हैंगिंग पॉर्ट में ये लगा हुआ और भी ज्यादा खुबसूरत लगेगा तो एक ये मैंने पॉर्ट लिया है 120 का बोल रही थी और 100 का ये हमें मिला है तो चोटा सा पॉर्ट है लेकिन जो पॉर्ट है पॉर्ट की क्वालिटी भी अच्छी है और इनको मैंने एज़डी सी ही रख दिया था आकर कुछ भी नहीं किया जस्ट मैंने एक बार स्प्रेय कर दिया इन में पाने का कि कहीं किसी को कई बार पाने की जरूरत होती है का नाम है सीडम सीडम की वराइटी है लिटल मी सी यहां पर मैं जो भी इसकी नाम है वो लिख दूँगी अगर मैंने प्रणाउंस भी अच्छी से नहीं किया है तो फर्स्ट यह पॉट प्लांट है उसके बाद यह देखे यह बहुत ही खूबसूरत प्लांट है पॉली बै होते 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 हैं बिल्कुल वैस्ते हैं तो बियर पाव होई सामनी आ रहा है बाकी अभी मुझे पता नहीं है तो दीरे दीरे इसका एक्सपीरियंस करेंगे और जो भी इसकी आदते हैं जैसा भी है वो दीरे दीरे शेयर करेंगे तो यह पॉट प्लांट मुझे मिला है 50 पीस में यह भी एंगिंग प्लांट है संक सकूलन प्लांट है और बहुत ही कुबसूरत और डिफरेंट सा प्लांट है पादे यह एक बोंजाई टाइप का जो प्लांट है बन जाता है तो अभी मैंने इसका नाम मुझे आनी रहा तो क्या ना टाइनी कोडोन कुछ ऐसे करके नाम था शायद तो यह एक वराइटी है यह भी बहुत खुबसूरत है सकुलेंट है उपर इसके चोट चोटे से फूल लग रहे हैं शायद फूल ही होंगे तो यह काफी बड़ा हो जाता है तो यह भी मुझे अच्छा लगा मुझे लग रहा है कि यह पंजाब में चल हैं कि चल जाएंगे तो बग की देख आने वाले टाइम में पता चले चलेगा तो यह भी स्कूलन प्लांट ही है इसको मैंने लिया है 50 रुपीज में उसके बाद यह बला प्लांट है यह जब मैं स्कैन कर रही हूं तो यह भी सेम ही आ रहा है तो इसको भी मैंने शायद 40 य जब लिये जब घरा के बाद मैंने देखा तो कि दोनों सेम सेम लग रहे हैं तो लेही लेने चाहिए था तो फिर मैंने सूचा कि चलो अब आ ही गए हैं तो क्या कर सकते हैं तो इसका नाम भी सेम है वही यह भी शायद बोंदाइ टाइप का प्लांट बन जाता है तो छोट पाद ये हैं कि ये बिमझे कुछ खास नहीं लग रहा जब मैने ले लिया तो ये मैंने cardiovascular मिलीया है तो ये भी देखने में वैसे खुबसूरत है अच्छा है बुरा भी नहीं इतना लेकिन बाद में मुझे लगा कि ये नहीं लेना चाहिए था तो ऐसा है कि जब मैं गई ध में लिया है तो यह भी हो नहीं है से लिया है जिन से मैं पहले लिती हूं तो यह भी सकुलेंट है तो शायर कटिनी से भी ग्रोव हो जाता होगा तो एक छोटे से पॉली बैग में लगा हुआ है उसके बाद यह वराइटी सी इस ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की लेकिन यह मुझे प पॉन टाइप के और यह वैरिएटेड वाला है स्टिंग ऑफ तो इसकी जो आप देख सकते हैं ग्रोथ काफी अच्छी है काफी बड़ा है और यह भी मुझे फिफ्टी में मिला है यह पॉली बैंग मी है और इसकी जो सॉयल है आप देख सकते हैं बिलको सूखी हुए पति हैं में इनको ग्रोव करती है तो जो यह पतियों की खाद होती है या पतियों का सॉयल मिक्सर होता है यह बहुत जल्दी सूख जाता है शायद इस बज़ए से सक्टॲंड से उनके ख्राब नहीं होती है तो यह मैंने फिफ्टी में लिया है स्टिंग ऑफ पर्स है और वेरि था और बहुत सुन्दर था और आज तक मुझे वो प्लांट कहीं नहीं मिला है तो काफी ज़यादा मैंने तब ग्रो किया था और काफी अच्छे से उसकी कटिंग में ने इदर उदर लगाई थी और काफी ज़्यादा फैल गया था लेकिन तब मुझे ज़्यादा नौलेज नहीं थी इनके बारे में कि इनको दुबारा से लगाना पड़ता है सीजन टू सीजन तो वो ऐसे ही हो गया तो तब मैं थोड़ा केरलेस भी हुआ करती थी ज़्यादा मुझे नहीं होता था कि मुझे प्लांट खराब नहीं करना है बस मुझे शौक होता था कि हाँ कोई प्लांट लगाना है अगर खतम हो जाता था उतना दुख भी नहीं होता था तो जब मैंने इसको देखा तो ये मुझे लगा कि ये वही है तो मैंने ले लिया लेकिन 80-90% तो लग रहा है कि वही है बाकि इसके जो आउटर लाइन है इसके जो एजिस है थोड़े डिफरेंट है और कलर सेम है तो ये कोलियस मुझे मिला है 20 रुपीज में और एक ये है य मुझे अच्छा नहीं लेगा था कहते कि ये चल जाएगा पंजाब में तो वह मुझे 40 वोड़े थे मैंने का फिर कहते है 30 लगा देता हुआ मैंने का मैने 20 रुपे देने है तो फ्री में भी क्यों लेना क्योंकि वह भी मेंनत करते हैं सारा दिन घड़े रहते हैं तो फिर तो क्वैंने का 20 रपें इसके जायज है कि लंबी सी स्टीक तो है को क्या किया कट इसकी कृटिंग भी लेकर आई थे तो तब मैने लेना नहीं था मुझे आइडिया नहीं इसको फिर मैंने लिया तो यहाँ पर देखें यह भी काफी टूट गया है इधर उधर मैंने इसके कटिंग लगा भी दिया उपर से और काफी ज्यादा प्लांट्स हो गए थे मारे पास और भी समान था खरका तो फिर यह इस तरह से टूट गया इसी के नीचे देखिए यह प तो आज की वीडियो में यहीं पर खतम करती हूं कि बहुत जादा लंबी होगी है तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताईएगा प्लांट्स कैसे लगी वो पी बताईएगा और फिर से मिलेंगे नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए